हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको अपने वीडियो में Piping लगाने के दो आसान तरीके बताने वाली हूँ कि किस तरह से आप अपने ब्लाउज़ में, कुर्ती पर या कहीं पर भी जहाँ आपको ज़रूरत है वहाँ पर आप Piping लगा सकते हैं। तो जब आप सिलाई सीखना चाहते हैं, जो ये पहला स्टेप है ये आपको सीखना बहुत ज़रूरी है Piping लगाना। तो ये मैंने दो पीस कट कर लिए हैं और यहाँ पर मैं आपको दो अलग अलग तरीक़ों से Piping लगाना बताने वाली हूँ कि और ये पट्टी किस तरह से आपको काटनी है, कैसे जॉइंट करनी है और उसके बाद किस तरह से आप आसानी से ये Piping लगा सकते हैं। तो देखिए ये मैंने कपड़ा लिया है। तो सबसे फर्स्ट हम इसको ओरेब बनाएंगे, यानी कि तिरछा कटिंग करेंगे। और जैसा कि हम ब्लाउज़ वगैरह सिलते हैं तो ज़्यादा लंबाई में हमारे पास कपड़ा नहीं बचता है, छोटे कपड़े से ही हमें अपनी जो ओरेब पट्टी है वो कटिंग करनी होती है। तो ये मैंने तिरछा कर लिया है कपड़े को। अब देखिए इसको खींच के देखिए, ये थोड़ा फ्लेक्सिबल हो जाता है, खींचने लगता है। तो इसी को हम ओरेब पट्टी कहते हैं। और दूसरी साइड था वो सीधा था, वो बिल्कुल नहीं खींचेगा। तो ये हमें ज़्यादा चौड़ाई में नहीं लेनी है, सिर्फ एक इंच चौड़ाई में हमें ये पट्टी कट करनी है। तो देखिए ये एक इंच में मैंने पट्टी कट कर ली है। अब इतनी पट्टी से हमारा गला बनेगा नहीं, तो हम दूसरा जो पार्ट निकला है वहाँ से भी एक पट्टी कट कर लेंगे। तो ये हमारी पूरी पट्टियाँ हो जाएगी। अब इसे देखिए जॉइंट कैसे करना है। तो ये जो तिरछे जॉइंट आप देख रहे हैं ये इस तरह से यहाँ पर हमें जॉइंट करना है, लेकिन इसके लिए ये जो दोनों सिरे हैं वो एकदम बराबर होने चाहिए। तो पहले एक के ऊपर एक रखकर इसे हम कट करके बराबर कर लेंगे। अब दोनों बराबर हो चुके हैं। अब देखिए पाव इंच जो है थोड़ा सा तिकोना हिस्सा चौंच जैसा बाहर के साइड में रखेंगे तो दूसरी साइड में अपने आप तिकोना हिस्सा बाहर आ जाएगा। इस तरह से हमें जॉइंट करना है और ये पट्टी हमारी तिरछी जॉइंट हो जाएगी। इसे कभी भी सीधा जॉइंट नहीं करें, वरना आपकी Piping जहाँ पर ये जॉइंट आएगा वहाँ पर थोड़ी मोटी बन जाएगी। तब ये जो है राउंड शेप मैंने कट किया है, यहाँ पर हमें ये Piping अटैच करनी है। अब देखिए पहली बात ये भी ध्यान में रखें कि आपको ज़्यादा मार्जिन जो है वो अंदर नहीं रखना है। जैसे ये हम ऑर्डिनरी जब सिलाई करते हैं हाफ इंच हम मार्जिन रख लेते हैं, लेकिन जब Piping अटैच करते हैं उस वक्त हमें सिर्फ पाव इंच जो है वो मार्जिन रखना है। और निचले हिस्से को आप बिल्कुल खींचने नहीं दें, खींचना सिर्फ हमें Piping को है। अब देखिए जैसे हम खींच के लगा रहे हैं तो ये एक तरह से सलवटे सी आपको दिखाई देगी। एक्चुअली ये सलवटे नहीं है, ये जो है खिंचाव है गले में, जो कि हमें ब्लाउज़ में हर चीज़ में जहाँ पर हम ये Piping लगाते हैं तो वहाँ पर ये खिंचाव बहुत ज़रूरी है।
तो देखिए ये गला जो है इतना चौड़ा था जब हमने कट किया था, और जैसे ही हमने इसमें Piping अटैच की है ये बिल्कुल इसका झुकाव जो है वो अंदर के साइड में आ गया है। इसका मतलब जब आप ये ब्लाउज़ में इस तरह से Piping लगाएंगे तो आपके जो शोल्डर है वो डाउन नहीं होंगे। और देखिए हल्का सा मैंने इसे नाखून से प्रेस कर लिया है। अब उल्टी साइड मैंने इसे किया है, ये एक तरफ फोल्ड किया है एक बार और ये दूसरी बार फोल्ड कर लिया मैंने। अब दूसरी साइड हम देख लेंगे कि हमें Piping कितनी पतली या मोटी चाहिए। ये देखिए अंदर के साइड में होनी चाहिए ये सिलाई, Piping के अंदर जानी चाहिए। और दो बार फोल्ड करने के बाद में ये इस तरह से हमें Piping को पकड़ना है और हमारी सिलाई चलनी चाहिए बिल्कुल Piping के पास पास। देखिए इस तरह से फोल्ड करना है और इस कपड़े को हमें अपनी तरफ खींचते हुए रखना है और हर दूरी पर थोड़ी थोड़ी दूरी लेनी है, हमें पकड़नी है। तो ये इस तरह से हमारी Piping हो जाएगी। देखिए ये सलवटें जो है वो कम हो गई है और बाकी जो है हम नए कपड़ा है सिलते हैं तो उसके बाद प्रेस ज़रूर करते हैं, तो ये जो है सलवटें ये प्रेस से निकल जाएगी। देखिए उल्टी साइड में भी देख लीजिए, हमने Piping एक इंच ली तो बाहर की तरफ ये नहीं आएगी और बिल्कुल फिनिशिंग के साथ में ये Piping हो जाएगी। दूसरा नेक लिया है मैंने, अब यहाँ पर भी हमें Piping लगानी है, अदर कलर ही लूँगी मैं इसमें भी। तो ये देखिए ओरेब पट्टी, पहला जो मैंने तरीका बताया उसमें जो हमने कटिंग की थी ओरेब की, बस वैसे ही कटिंग करनी है और उतना ही मार्जिन रखना है अटैच करते समय, सिर्फ पाव इंच। पहला तो स्टेप वही है कि आपको रेब लेनी है एक इंच और उसे हमें खींचते हुए लगाना है, इसमें कोई चेंज नहीं है। तो ये देखिए खींचते हुए इसमें भी लगा ली मैंने, अटैच कर ली है और सिलाई Piping के साइड में होते हुए ये इस तरह से हम इसे थोड़ा सा दबा देंगे। अब यहाँ पर मैंने इस मशीन में कच्चा करने के हिसाब से इसे चार पर सेट कर लिया है और इस तरह से हमें इसे फोल्ड करना है दो बार में और नीचे देखना है हमें कि हमारी Piping कितनी आ रही है। और यहाँ पर ये जो सिलाई चलाएंगे ये हमारी कच्ची सिलाई होगी। अब इसे देखिए इस तरह से अपनी तरफ खींचना है और जैसे ही हम इसे अपनी तरफ खींचेंगे ये Piping अपने आप फोल्ड होती जाएगी। और नीचे एक बार नज़र डाल लेंगे कि Piping कहीं मोटी नहीं हो।
ये देखिए, अपनी तरफ जैसे ही खींचेंगे ये पाइपिंग अपने आप फोल्ड हो जाएगी। देखिए, मैंने अदर कलर का धागा ही लगाया है ताकि आप देख पाएँ। तो ये धागा थोड़ा सा दूर चल रहा है फ़िलहाल। तो इस तरह से हमारी पहली सिलाई हो जाएगी। ये कच्चा जो है वो कर लेंगे हम। उसके बाद अपनी मशीन को वापस से हम जिस नाप पर था वहीं पर सेट कर लेंगे दो पर। और उसके बाद जो हम सिलाई चलाएंगे वो चलाएंगे बिल्कुल पाइपिंग के पास पास। और ये जो फर्स्ट सिलाई हमने लगाई थी इसे हम निकाल देंगे। तो आप इस तरह से भी पाइपिंग लगा सकते हैं। तो आपको जो तरीका कंफर्टेबल लगे वो तरीका आप यूज़ कर सकते हैं। देखिए, इसमें भी इसी तरह से खिंचाव आ गया है और गला अंदर की साइड में झुक गया है। तो ये तो मैंने सिर्फ पिछला हिस्सा लिया है। अगर आपका ब्लाउज है कम्प्लीटली तो आगे से आप इसी तरह से इसी पैटर्न से पूरे में पाइपिंग लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं।
तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। Thanks for watching.